Hello student, welcome back to our channel Study Isle. तो आज हम लोग नए चैप्टर को स्टार्ट करेंगे, chapter number six fraction chapter RD Sharma से, ठीक है। चैप्टर नंबर सिक्स Fraction जो RD Sharma में उसका जो ऑब्जेक्टिव टाइप question है, जिसमें मल्टीपल चॉइस question है, उसको हम लोग करने वाले हैं आज, ठीक है। तो जितने लोग पहली बार आए हो उनको मैं बता दूं, हम लोग बेसिकली इस जो इस जो प्लेलिस्ट को देख रहे हो इसमें हम लोग RD Sharma के MCQ type यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप question जिसमें चार चॉइस गिवन है, उन question को हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं प्रैक्टिस, ठीक है। तो प्रैक्टिस करने से पहले चैप्टर को पढ़ लो, एनसीईआरटी के question लगा लो, उसके बाद फिर MCQ प्रॉब्लम हमें करना है, ठीक है। जब वीडियो देखते हो, वीडियो देखने से पहले खुद से एक बार ट्राई किया करो question को, अगर नहीं होता है फिर वीडियो को प्ले करो, वीडियो को देखो, question समझो, समझ में नहीं आता है वीडियो को दोबारा देखो वहाँ पे, फिर भी समझ में नहीं आता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आराम से कमेंट डाल दो, नेक्स्ट वीडियो में मैं तुम्हारे उस डाउट को क्लियर करूँगा, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट question से। तो आज हम लोग कर रहे हैं fractions MCQ। तो फर्स्ट question में क्या है, पूछा गया प्रॉपर Fraction. तो याद रखना जो प्रॉपर, देखो फर्स्ट question में पूछा गया प्रॉपर Fraction, ठीक है। तो प्रॉपर Fraction में जो होता है, बस याद रखना जो डिनोमिनेटर होता है वो बड़ा होगा नोमिनेटर से, ठीक है। जो डिनोमिनेटर होगा, ठीक है, डिनोमिनेटर वो नोमिनेटर से बड़ा होगा, ये याद रखना प्रॉपर Fraction में, ठीक है। नीचे का जो नंबर होगा वो बड़ा होता है ऊपर के नंबर से। अब देखो four upon three, four upon three में न्यूमरेटर फोर है, डिनोमिनेटर थ्री है, तो डिनोमिनेटर छोटा है तो ये प्रॉपर Fraction में नहीं आएगा, ठीक है। Three upon four, three upon four में डिनोमिनेटर बड़ा है जो कि फोर के इक्वल है, न्यूमरेटर थ्री जो छोटा है, तो यहाँ पे न्यूमरेटर छोटा है डिनोमिनेटर बड़ा है, तो ये प्रॉपर Fraction में आएगा। नेक्स्ट सी देखो, सी में क्या लिखा हुआ, वन मिक्स Fraction में है, तो ये हो जाएगा तुम्हारा seven upon four. Again seven क्या है, न्यूमरेटर जो है डिनोमिनेटर से बड़ा है, तो ये प्रॉपर Fraction में नहीं आएगा। डी, डी है मिक्स Fraction, ये मतलब eleven upon five, again denominator जो है वो छोटा है न्यूमरेटर से, तो ऑप्शन बी बस ऐसा है ऑप्शन, करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे जो कि प्रॉपर Fraction है, क्योंकि सिर्फ ऑप्शन बी में हमें दिख रहा है कि जो डिनोमिनेटर है वो बड़ा है न्यूमरेटर से, क्लियर है। तो इसे कहते हैं प्रॉपर Fraction. तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा बी। चलते हैं सेकंड question पे। सेकंड पे पूछा गया है हमसे which of the following is an improper. तो जो प्रॉपर नहीं होता है उसे इम्प्रॉपर कहते हैं। तो इम्प्रॉपर में क्या होगा, जो न्यूमरेटर होगा वो बड़ा होगा डिनोमिनेटर से, ठीक है, तो वन बाई टू, यहाँ पे तो डिनोमिनेटर बड़ा है, थ्री बाई सेवन डिनोमिनेटर बड़ा है न्यूमरेटर से, सेवन बाई थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे हमें दिख रहा है कि जो न्यूमरेटर है वो बड़ा है, न्यूमरेटर क्या है, ऊपर सेवन नीचे थ्री, तो सेवन बड़ा है जो कि ऊपर आ रहा है, तो ये इम्प्रॉपर Fraction में आएगा। थ्री अपॉन फिफ्टीन ये भी प्रॉपर Fraction है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा सेवन अपॉन थ्री। चलते Question नंबर थ्री के side, which of the following is a fraction equivalent to two upon three. अब टू अपॉन थ्री के इक्विवेलेंट कौन सा Fraction होगा इसमें से, तो हम हमेशा Fraction को सिंप्लीफाइड फॉर्म में चेंज करेंगे, फिर देखेंगे। देखो फोर अपॉन फाइव ये सिंप्लीफाइड फॉर्म में सीधा सिंप्लीफाइड नहीं हो पाया। एट अपॉन सिक्स, तो देखो एट अपॉन सिक्स अभी भी ऊपर टू फैक्टर कॉमन है, नीचे भी टू फैक्टर कॉमन है, तो अगर टू से डिवाइड करोगे ऊपर तो ऊपर आ जाएगा फोर और नीचे टू से डिवाइड करोगे तो आ जाएगा थ्री, तो ये फोर बाई थ्री के इक्वल है और हमें चाहिए टू बाई थ्री के इक्वल, तो ऑप्शन बी भी मैच नहीं कर रहा है। सी टेन अपॉन ट्वेंटी फाइव, तो ऊपर दिखा टेन का कॉमन फैक्टर फाइव है, ट्वेंटी फाइव का फाइव, दोनों का कॉमन फैक्टर क्या आ रहा है फाइव, तो फाइव से डिवाइड कर देंगे, जब टेन को फाइव से डिवाइड करोगे ये आ जाएगा टू, जब ट्वेंटी फाइव करोगे ये आ जाएगा फाइव, टू अपॉन फाइव, हमें चाहिए टू अपॉन थ्री। तो अब हम देखेंगे ऑप्शन नंबर डी, डी में क्या है टेन अपॉन फिफ्टीन, तो टेन और फिफ्टीन का अगेन जो कॉमन फैक्टर है वो क्या है फाइव, तो फाइव से डिवाइड किया ये आ गया टू, इसको फाइव से डिवाइड किया ये आ गया थ्री, हाँ सॉरी थ्री, तो ये आ गया टू अपॉन थ्री। तो ऑप्शन डी यहाँ पे मैच कर रहा है जो कि यहाँ पे करेक्ट आंसर है टू अपॉन थ्री। क्लियर है? चलो चलते हैं नेक्स्ट Question पे। Question number four, Question नंबर फोर भी वही कह रहा है कि पूछा गया है थ्री बाय फाइव जो यहाँ पे Fraction है थ्री बाय फाइव, ठीक है, उसके इक्विवेलेंट यहाँ पे कौन सा Fraction है ए बी सी डी। तो हम ए बी सी डी सॉल्व करेंगे। तो ए में क्या है three plus two upon five plus two, तो three plus two upon five plus two ये ऑप्शन वन है, ए है, तो ये हो जाएगा फाइव अपॉन सेवन। हमें चाहिए थ्री अपॉन फाइव, ये तो मैच नहीं कर रहा। Option B three minus two upon five minus two, तो three minus two upon five minus two ये आ गया three minus two one, five minus two three, ये आ गया वन बाई थ्री, हमें चाहिए थ्री बाई फाइव, ये भी मैच नहीं कर रहा, ठीक है। सी देखेंगे three into two five into two, देखो अब थ्री इंटू टू और फाइव इंटू टू में यहाँ पे देखो प्लस साइन है ना, तो उसको काट नहीं सकते हैं, यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन साइन है, चलो पहले मल्टीप्लाई कर लेते हैं। ये क्या आ गया सिक्स, ऊपर नीचे क्या आ गया टेन, तो सिक्स और टेन लोएस्ट Fraction में नहीं है, सिंपलेस्ट फॉर्म में नहीं है, तो हम देखेंगे सिक्स का फैक्टर टू है, टेन का फैक्टर भी टू है, तो सिक्स कॉमन फैक्टर टू आ गया, तो टू से डिवाइड किया ये आ गया थ्री, टेन को टू से डिवाइड किया गया ये आ गया टू, सॉरी फाइव, टेन को टू से डिवाइड किया आ गया फाइव, तो थ्री बाई फाइव। तो हमें दिखा ऑप्शन सी से थ्री बाई फाइव मिल रहा है। तो वैसे भी अगर टू और टी, ऊपर भी टू है नीचे भी टू है, कॉमन फैक्टर है, सो हम कैंसिल आउट कर सकते हैं, वो थ्री बाई फाइव के इक्वल आ जाएगा। तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, थ्री अपॉन फाइव के इक्विवेलेंट है ऑप्शन सी। चलते हैं Question नंबर फाइव पे। तो फाइव देखो Question है five upon twelve is equivalent to x by three, then x की वैल्यू क्या होगी। तो ठीक है, अब उसने कहा है ये जो हमारा फाइव अपॉन ट्वेल्व जो है वो इसके इक्विवेलेंट है एक्स अपॉन थ्री के। ठीक है, तो सॉल्व भी कर सकते हो, डायरेक्टली एक्स निकाल सकते हो। इक्वेशन जिसको इक्वेशन सॉल्व करना आता है, जिसने लीनियर इक्वेशन पढ़ रखा है वो डायरेक्टली एक्स सॉल्व कर सकता है, इस इक्वेशन को सॉल्व कर लेगा। वैसे हुआ क्या यहाँ पे, ट्वेल्व जो है ट्वेल्व थ्री में कन्वर्ट हुआ है। ठीक है, तो अगर ट्वेल्व थ्री में कन्वर्ट हुआ है तो कैसे कन्वर्ट हुआ होगा, हमने ट्वेल्व को फोर से डिवाइड किया होगा। तो अगर नीचे फोर से डिवाइड करते हो डिनोमिनेटर में, तुम्हें पता है किसी भी एक्सप्रेशन को नीचे डिवाइड कर रहे हो तो ऊपर के टर्म को भी डिवाइड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये भी फोर से डिवाइड हुआ तो इसको भी फोर से डिवाइड करना पड़ेगा। ठीक है, ये फोर से डिवाइड हुआ तो नीचे आ गया थ्री, ऊपर डिवाइड हुआ तो ये हो गया फाइव अपॉन फोर। ये किसके इक्वल है, एक्स अपॉन थ्री से। तो नीचे का नंबर सेम है, इक्वल टू का साइन है तो ऊपर का नंबर भी सेम होगा, तो x किसके इक्वल हो जाएगा, फाइव बाई फोर के। तो यहाँ पे फिफ्थ का आंसर क्या हो जाएगा, फिफ्थ का आंसर ऑप्शन ए मैच कर रहा है। ठीक है, ये तो हो गया कि हमने Fraction को कंपेयर किया, Fraction को कंपेयर किया। ठीक है, अगर इक्वेशन सॉल्व करना होता, हमें पता है five upon twelve is equal to x upon three है, एक्स निकालना है हमें यहाँ पे, तो इस थ्री को हमने ऊपर यहाँ डिवीजन का साइन है ना, तो इस थ्री को ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये कितना आ जाएगा, x की जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी five into three upon twelve. अब थ्री को फोर, ट्वेल्व को थ्री से कैंसिल किया, फोर आ गया, तो क्या आ गया फाइव बाई फोर। तो इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो भी फाइव बाई फोर आएगा। अगर इक्वेशन सॉल्व करना नहीं आता अभी, अब किसी ने नहीं पढ़ा है तो कोई बात नहीं, हमने नीचे भी हमें थ्री चाहिए था, यहाँ पे ट्वेल्व चेंज हुआ है थ्री में, तो ट्वेल्व अगर थ्री में चेंज हुआ मतलब फोर से डिवाइड हुआ होगा, तो नीचे का अगर डिनोमिनेटर फोर से डिवाइड हुआ तो न्यूमरेटर को भी फोर से डिवाइड करना पड़ेगा, तो ऊपर आ गया फाइव बाई फोर जो कि एक्स के इक्वल हो जाएगा। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलो चलते हैं सिक्स पे। सिक्स पे उसने कहा है which of the following are like fraction, कौन से इसमें लाइक Fraction है। ठीक है, तो ऑप्शन चार ऑप्शन गिवन है ए बी सी डी, इनमें से कौन से लाइक है। तो लाइक Fraction में क्या होता है, डिनोमिनेटर सेम होता है, ये ध्यान रखना। तो हमें दिख रहा है ऑप्शन बी में सबका डिनोमिनेटर सेम है, ठीक है, उसे लाइक Fraction कहते हैं बेसिकली। जिसका डिनोमिनेटर सेम है उसे लाइक कहेंगे, जिसका डिनोमिनेटर सेम नहीं उसे अनलाइक Fraction कहेंगे। तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो याद रखना डिनोमिनेटर जितने भी Fraction जिनका डिनोमिनेटर सेम हो जाए उसे हम लाइक Fraction के अंदर लेते हैं, वो आपस में लाइक होंगे, ठीक है। Question नंबर सेवन चलते हैं। सेवन अगेन जो हमने अभी Question नंबर फाइव किया ना वैसा ही है, यहाँ x है तो इक्वल टू का साइन है, एक तो इक्वेशन भी है, तुम x इक्वेशन जिसको सॉल्व करना आता है वो सॉल्व कर सकता है, जो हमने ऊपर अभी अभी तुरंत बात की है Question नंबर फिफ्थ में। दूसरी बात, हम इस ये जो Fraction है इलेवन बाई फोर जो Fraction है वो हमारा सेवेंटी सेवन अपॉन एक्स के इक्वल है। तो इसका मतलब क्या हुआ होगा कि दोनों Fraction इक्वल है तो Fraction को कंपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या हुआ होगा, तुमने इलेवन को चेंज किया है सेवेंटी सेवन में, तो कैसे चेंज किया होगा, इसको सेवन से मल्टीप्लाई किया होगा, तभी तो इलेवन इंटू सेवन क्या बन जाएगा सेवेंटी सेवन। अब किसी भी एक्सप्रेशन में अगर ऊपर मल्टीप्लाई करते हो सेवन से तो बैलेंस रखने के लिए हमें नीचे भी सेवन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये क्या बन गया, ये बन गया सेवेंटी सेवन अपॉन ट्वेंटी एट, जो कि किसके इक्वल होगा, जो कि सेवेंटी सेवन अपॉन एक्स के इक्वल बोला गया है, क्योंकि यही Fraction तो इसके इक्वल था। तो हमने क्या किया, ऊपर नीचे सेवन से मल्टीप्लाई किया है, तो दोनों ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करो, ओवरऑल बैलेंस है। तो अब कंपेयर कर देंगे, कंपेयर करोगे तो ये सेवेंटी सेवन के इक्वल है, तो एक्स, तो एक्स को कंपेयर किया मतलब डिनोमिनेटर को कंपेयर किया तो एक्स ट्वेंटी एट के इक्वल हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इलेवन से ये सेवेंटी सेवन बना, कैसे बना होगा, सेवन मल्टीप्लाई हुआ होगा, तो फोर को भी सेवन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो नीचे क्या आ गया ट्वेंटी एट, जो कि एक्स के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा हमारा, x is equal to twenty eight. दूसरा इक्वेशन सॉल्व कर सकते हो, इक्वेशन सॉल्व करने का मतलब क्या आ गया, इलेवन बाय फोर है और ये सेवेंटी सेवन बाय एक्स है, तो x यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, फोर यहाँ तो ये क्या हो जाएगा, अगर इसको इक्वेशन सॉल्व करना था, नहीं आता कोई बात नहीं, छोड़ देना अभी, जब इक्वेशन जब तुम पढ़ लोगे तो ये समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब मैं बता रहा हूँ, अगर तुम्हें इक्वेशन जिसको सॉल्व करना आता है वो x यहाँ मल्टीप्लाई करेगा, फोर को यहाँ मल्टीप्लाई करेगा, तो ये हो जाएगा इलेवन एक्स और ये हो जाएगा सेवेंटी सेवन इंटू फोर। हमें x चाहिए तो x निकालने के लिए इलेवन को यहाँ पे डिवाइड कर दिया। जिसको आता है उसको ये चीज़ समझ में आ जाएगी, जिसको नहीं आता है इक्वेशन तो छोड़ देना अभी, कोई बात नहीं, हम ऊपर वाले मेथड से कर लेंगे। तो ये इलेवन सेवन टाइम्स, ठीक है, इलेवन कटेगा इसको सेवन टाइम्स में, तो सेवन इंटू फोर क्या हो जाएगा ट्वेंटी एट, तो आंसर अभी भी ट्वेंटी एट आएगा। ये Question नंबर सेवन था, ठीक है। चलो चलते हैं नेक्स्ट Question नंबर एट पे।
एट में हमें सिंप्लीफाई करना है और Fraction के फॉर्म में गिवन है। तो देखो पार्ट बाय पार्ट करेंगे, ठीक है। तो गिवन क्या है देखो, वन अपॉन मिक्स Fraction यहाँ पे ये है, प्लस वन अपॉन, तो हमने क्या किया पहले इस मिक्स Fraction को टू वन अपॉन थ्री इसको सिंप्लीफाई कर लिया, तो three into two six, six plus one seven, तो ये सेवन बाय थ्री लिखा हुआ है इस साइड। और दूसरा है वन, वो भी मिक्स Fraction है, तो फोर प्लस थ्री ये भी ये सेवन बाय फोर है। तो इसको हमने लिखा वन अपॉन ये है सेवन अपॉन थ्री प्लस ये है वन अपॉन ये है सेवन अपॉन फोर, ठीक है, ये गिवन है। यहाँ तक क्लियर है। चलो अब यहाँ पे क्या होता है, ये जो नीचे का जो डिजिट है थ्री वो जाएगा ऊपर और ये फोर ये भी ऊपर जाएगा, तो ये हो जाएगा थ्री अपॉन सेवन प्लस ये हो जाएगा फोर अपॉन सेवन, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको सिंप्लीफाई करेंगे, तो ये लाइक Fraction है, ये भी क्यों लाइक Fraction क्यों है, क्योंकि डिनोमिनेटर सेम है, तो अगर लाइक Fraction है तो एलसीएम वही आ जाएगा सेवन, ठीक है। यहाँ भी सेवन यहाँ भी सेवन, तो ऊपर का नंबर सिर्फ ऐड कर दो थ्री प्लस फोर, तो ये आ गया सेवन अपॉन सेवन जो कि वन के इक्वल हो जाएगा। वन ऑप्शन में दिख रहा है, कहीं नहीं दिख रहा, तो ये हो जाएगा नन ऑफ दिस। क्लियर है, ये हो जाएगा नन ऑफ दिस। तो बस यहाँ ध्यान रखना, ये जो सेवन अपॉन थ्री में ये थ्री फैक्ट नंबर ऊपर जाएगा, ये फोर ऊपर जाता है, इसमें बहुत लोगों को कन्फ्यूजन होता है, ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है, कब ऊपर जाता है कब नहीं जाता है, ये चीज़ ध्यान रखना। ओके, जो मैं एक बता देता हूँ, जैसे मान लो तुम्हारे पास नंबर है, ये एक Fraction है और इसको तुमने दूसरे Fraction से डिवाइड किया, ए अपॉन बी एक Fraction है, इसको सी अपॉन डी दूसरा Fraction से डिवाइड किया गया है, तो ये जो सी होता है ना वो यहाँ मल्टीप्लाई होता है, ये जो डी होता है वो यहाँ मल्टीप्लाई होता है, तो ये होता है A into D upon B into C. अब प्रॉब्लम ये होता है कभी कभी ऊपर Fraction है नीचे Fraction नहीं, जैसे मान लो जैसे यहाँ पे Question था one upon seven upon three, तो यहाँ पे वन डिवाइड हुआ था सेवन अपॉन थ्री, तो ऊपर Fraction नहीं था, ऊपर एक इंटीजर वन था, नीचे जो डिवाइड हुआ सेवन अपॉन थ्री Fraction से, तो मैंने कहा ये थ्री ऊपर जाएगा, ऊपर क्यों जाएगा, ठीक है यहाँ पर Fraction नहीं है तो Fraction बना सकते हैं ना, उस वन को हमने लिख लिया वन अपॉन वन, तो वन अपॉन वन तो वन के इक्वल ही है। अब ये वन अपॉन वन डिवाइड हुआ किससे, सेवन बाय थ्री से, तो सबसे नीचे का नंबर ऊपर जाता है और ये सेवन यहाँ आता है, तो ये बन जाएगा थ्री बाय सेवन।
ठीक है, अब अगर फोर बाई थ्री है, फाइव बाई सिक्स है, तो ये तो ऊपर भी एक Fraction है, नीचे भी एक Fraction है, तो ये तो बहुत सिंपल है, ये सिक्स ऊपर ले जाओ, इससे मल्टीप्लाई कर दो और फाइव को यहाँ कर दो। लेकिन अगर ऊपर होता four divide by five upon six, तो एक इंटीजर को हम एक Fraction से डिवाइड कर रहे हैं, तो सीधा जो इसको हम ऊपर ले जाते हैं और फाइव यहीं रहता है। ठीक है, तो इस चीज़ को कभी गलती मत करना। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है जो, जो बच्चे गलतियाँ करते हैं बार बार, इस चीज़ को ध्यान रखना। चलते हैं Question नंबर नाइन पे। अब नाइन पे क्या है, one by three plus one by two plus one by x is equal to four, तो एक्स की वैल्यू पूछी गई है। तो पहले हम Fraction को सिंप्लीफाई कर लेते हैं और देखते हैं क्या है। ठीक है, one by three plus one by two plus one upon x is equal to four. ठीक है, तो यहाँ पे एक्स है, इसको छोड़ दिया, one by three one by two को हम सॉल्व कर सकते हैं, तो वन बाई थ्री और वन बाई टू को हमने सॉल्व किया। ठीक है, तो वन बाई थ्री और वन बाई टू को सॉल्व करने के लिए तुम्हें उसे लाइक Fraction में चेंज करना पड़ेगा। तो थ्री और टू, थ्री और यहाँ पे टू है, उसका एलसीएम क्या आ जाएगा, थ्री और टू का हम एलसीएम लेते हैं। बेसिकली देखो वन बाई थ्री को हमने थ्री और टू का एलसीएम आ जाएगा सिक्स, तो यहाँ भी हम नीचे सिक्स बनाएँगे, यहाँ भी सिक्स बनाएँगे, तो सिक्स बनाने के लिए नीचे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा टू से। ठीक है, सॉरी रुको, इसको मैं बता रहा हूँ, पता होगा ये आप लोग को। One by three one by two को ऐड करना है, दो Fraction को ऐड कर रहे हो, ठीक है, उसे लाइक बनाना पड़ेगा। लाइक बनाने के लिए डिनोमिनेटर को सेम करना पड़ेगा, तो सेम कैसे करेंगे, थ्री और टू का एलसीएम लेते हैं, तो थ्री और टू का एलसीएम आ जाएगा सिक्स, तो हम इस थ्री को भी सिक्स बनाएँगे, इस टू को भी सिक्स बनाएँगे, तो वन बाय थ्री में नीचे सिक्स बनाने के लिए टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ऊपर भी टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा बैलेंस करने के लिए, तो ये हो जाएगा टू अपॉन सिक्स। और वन बाय टू में नीचे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा थ्री से, तो ऊपर भी करना पड़ेगा थ्री से, तो ये हो जाएगा थ्री अपॉन सिक्स। तो ये बन गया तुम्हारा टू अपॉन सिक्स, ये बन गया थ्री अपॉन सिक्स, ये है one by x is equal to four. ठीक है, एमसीक्यू कर रहे हैं, इतना डिटेल में करने की जरूरत नहीं है, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि सब, सब लोगों को समझ में आए, इसलिए मैं आराम से समझा रहा हूँ। अब ये लाइक Fraction हो गए, तो सिक्स एलसीएम आ जाएगा, ऊपर का टर्म ऐड हो जाएगा, टू प्लस थ्री हो जाएगा फाइव। अब ये हमसे x पूछा गया है, तो पहले तो ठीक है वन बाय एक्स सॉल्व कर लेते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे वन बाय एक्स को छोड़ दिया और ये हो जाएगा four minus five upon six equation. ठीक है, इक्वेशन सॉल्व कर रहे हैं बेसिकली। ठीक है, तो थोड़ा बहुत इक्वेशन यूज करना पड़ेगा, नहीं तो बहुत लेंदी हो जाएगा। ये हुआ, तो यहाँ पे फाइव बाय सिक्स ना प्लस साइन था, जिसको नहीं पता मैं बता रहा हूँ, five by six plus sign देखो पॉजिटिव है, तो अगर इसको ये लेफ्ट हमारा ये इक्वेशन के इक्वल टू के जो इधर है वो लेफ्ट हैंड साइड है और इक्वल टू के दूसरे साइड उससे राइट हैंड साइड बोलते हैं। तो फाइव बाई सिक्स को अगर लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड भेजोगे उसका साइन चेंज होता है, अगर प्लस है तो माइनस हो जाएगा, माइनस है तो प्लस हो जाएगा। तो यहाँ पर ये पॉजिटिव था तो दूसरे साइड जाएगा तो नेगेटिव बनेगा तो माइनस होगा। तो ये वन बाई एक्स हो गया तुम्हारा four minus five by six, इसके नीचे वन है तो इसको भी हम चेंज करेंगे लाइक Fraction में, ये भी चेंज होगा लाइक Fraction में, ठीक है। तो लाइक Fraction में चेंज करने के लिए फोर अपॉन वन को नीचे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सिक्स से। फोर अपॉन वन को लाइक में चेंज करोगे मतलब कि वन और सिक्स का एलसीएम सिक्स होगा, तो इसको नीचे से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा सिक्स से, तो ऊपर ऊपर ही मल्टीप्लाई किया सिक्स से, तो कितना आ गई ट्वेंटी फोर अपॉन सिक्स। तो फोर अपॉन वन हो गया तुम्हारा ट्वेंटी फोर अपॉन सिक्स और ये हो गया माइनस फाइव अपॉन सिक्स। तो लाइक Fraction है, सिक्स हो जाएगा, twenty four minus five nineteen, तो नाइनटीन अपॉन सिक्स, तो नाइनटीन अपॉन सिक्स तो वन बाई एक्स की वैल्यू आई ना, हमें तो चाहिए एक्स की वैल्यू, सॉरी हमें चाहिए एक्स की वैल्यू। तो एक्स के वैल्यू के लिए इसका हम रेसिप्रोकल कर लेंगे, एक्स को ऊपर लेके जाना है तो इसका रेसिप्रोकल कर रहे हैं, ठीक है, तो वैल्यू फ्लिप हो जाएगी। या ऐसे बोल दो एक्स को यहाँ मल्टीप्लाई कर दो, सिक्स को यहाँ कर दो, नाइनटीन को नीचे नीचे कर दो। तो एक्स की चाहिए तो हम इसका हम रेसिप्रोकल करेंगे, रेसिप्रोकल करोगे तो ये फ्लिप हो जाएगा, सिक्स अपॉन नाइनटीन हो जाएगा, ठीक है। जैसे वन का तुम्हें वन बाई टू का रेसिप्रोकल लेना है मान लो, तो one upon one by two हो जाएगा, तो टू ऊपर चला जाएगा, तो ये टू बाई वन हो जाता है, ठीक है। थ्री बाई फोर का रेसिप्रोकल अगर लोगे तो क्या हो जाएगा, ये फोर बाई थ्री हो जाएगा, ये पता होगा। तो वन बाई एक्स का रेसिप्रोकल लोगे तो एक्स बाई वन होगा, तो वन का कोई वैल्यू नहीं होता है, और नाइनटीन बाई सिक्स का लोगे तो सिक्स बाई नाइनटीन हो जाएगा, तो सिक्स बाई नाइनटीन यहाँ पे नाइन्थ का बी ऑप्शन जो हो जाएगा वो करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? तो काफ़ी डिटेल में मैंने बताया यहाँ पे। अच्छा दूसरा चीज़ यहाँ पे ऑप्शन से भी चेक कर सकते हो, किसी को चाहिए तो। तुमने क्या किया, एक्स को फाइव बाई एटीन रखा यहाँ पे और इसको सिंप्लीफाई किया, देखा फोर के इक्वल आ रहा है कि नहीं, अगर आ गया तो फाइव बाई एटीन आंसर हो जाएगा। तुमने रखा एक, यहाँ पे एक्स को सिक्स बाई नाइनटीन और फिर यहाँ पे सिंप्लीफाई किया इसको, देखा फोर के इक्वल आ रहा है कि नहीं, तो इसे कहते हैं ऑप्शन से चेक करना। तो एक मेथड ये भी तुम ऑप्शन से चेक कर सकते हो। क्लियर है? चलो चलते हैं next question, question number ten. Question number ten में देखो अगेन सेम question है कि one by two plus one by x is equal to two है, तो x की वैल्यू क्या होगी। तो एक ऑप्शन वही है, तुम ऑप्शन से x को रखो टू बाई फाइव और इसको सिंप्लीफाई करो, देखो वो टू के इक्वल आ रहा है कि नहीं। x को रखो, अगर आ गया तो टू बाई फाइव आंसर होगा। एक बार x को रखो five by two, three by two, two by three और इसको सिंप्लीफाई करो हर स्टेप में और देखो टू के इक्वल कौन सा वैल्यू दे रहा है तुम्हें। दूसरा एक question सॉल्व कर लेंगे, वन बाई एक्स है, यहाँ वन बाई टू है, तो वन बाई टू को हम भेजेंगे left hand right hand side, तो हो जाएगा two minus one by two.
यहाँ पॉजिटिव था, दूसरे साइड भेजा तो हो गया माइनस वन बाई टू। अब Fraction है, सिंप्लीफाई करेंगे two minus one by two, तो इस टू अपॉन वन को भी हम क्या करेंगे, ये वन बाई टू है मतलब डिनोमिनेटर में टू आ रहा है, तो इसको भी हम लाइक Fraction में, दोनों को लाइक Fraction बनाएंगे, तो नीचे आ रहा है, यहाँ पे वन लगा दिया हमने, तो वन और टू का एलसीएम टू हो जाएगा, तो यहाँ पे नीचे हम टू बनाएंगे, तो इंटू टू कर दिया तो ऊपर भी टू करना पड़ेगा, तो ये बन गया फोर अपॉन टू। तो वन अपॉन एक्स तुम्हारा आ गया four upon two minus one upon two, तो one by x is equal to two और टू, दो नीचे नीचे टू आ रहा है तो लाइक Fraction हो गए, तो एलसीएम टू आ जाएगा, four minus one three by two. तो ये आई वन अपॉन एक्स की वैल्यू। हमें क्या चाहिए, एक्स की वैल्यू चाहिए, ये एक्स की वैल्यू नहीं है, ये वन अपॉन एक्स की वैल्यू, हमें एक्स चाहिए, तो इसका हम रेसिप्रोकल लेंगे, तो रेसिप्रोकल लेंगे तो अभी हमने बात की है वैल्यू फ्लिप हो जाती है, three by two, two by three हो जाता है। तो देखो two by three option D match कर रहा है, तो Question नंबर टेन का ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? चलो तो आज हम लोग Question नंबर टेन तक ही कर रहे हैं, नेक्स्ट क्लास में आगे इसको हम लोग कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि मैंने पहले भी बात, अगर एक क्लास में अगर सारे Question को सॉल्व करेंगे तो वीडियो काफ़ी लंबा बनेगा, आप लोग देखने में बोर हो जाओगे। ठीक है, एक पार्ट देखा, थोड़ा सा ब्रेक लिया, फिर दूसरा पार्ट देखा। और जब भी MCQ type question करते हो तो टाइम लिमिट लगा के करना कि मुझे दस Question दस मिनट में करने हैं, फिर अगली बार दस Question पाँच मिनट में करने हैं। ठीक है, तो इस MCQ का पर्पस ही यही होता है, कॉन्सेप्ट के साथ तुम्हारी स्पीड, तो स्पीड मेंटेन रखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है MCQ question में, क्योंकि टाइम लगे करोगे तो पेपर छूट जाएगा। तो MCQ में हमें सिर्फ आंसर से मतलब होता है, स्टेप से नहीं, तो स्टेप पे इतना फोकस मत किया करो MCQ पे, बस शॉर्ट में सॉल्व करो, कहीं पे भी आंसर निकालो, टिक मारो। क्लियर? चलो, तो ये फर्स्ट पार्ट Question नंबर टेन तक बना रहे हैं, इसी का सेकंड पार्ट, ठीक है, हम लोग उसमें हम टेन के आगे कंटिन्यू करेंगे Question नंबर इलेवन से ट्वेंटी तक, क्योंकि अभी टेन Question और बच गया है, Question नंबर टोटल Question ट्वेंटी है, तो नेक्स्ट पार्ट में हम Question नंबर ट्वेंटी तक करेंगे Question नंबर इलेवन से। चलो ठीक है, तो अगर वीडियो समझ में आया हो, अच्छा पसंद लगा हो, ठीक है, पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और जो लोग जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन दबा दो, जैसे ही नया वीडियो अपडेट होगा उसका नोटिफिकेशन तुम्हें पहुंच जाएगा। चलो ठीक है, आज के लिए इतना ही, बाय, टेक केयर, जल्दी मिलते हैं।